नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों का हमारे YouTube channel Ambe Durga Jyotish पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सपने में घर में चोरी होने का क्या मतलब होता है इसके बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों प्लीज़ हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी के आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लें। इससे आपको हमारे वीडियो द्वारा नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहेगी और आपको हमारे वीडियो की जानकारी यहाँ मिलती रहेंगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि सपने में घर में चोरी होना शुभ होता है या फिर अशुभ, और इस सपने का हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, ऐसे तो सपने हम सभी लोगों को आते हैं, पर कई सपने ऐसे होते हैं जिनका हमारे जीवन से किसी भी प्रकार से कोई लेना देना नहीं होता है। लेकिन कुछ सपने ऐसे होते हैं जो कि हमें बार बार दिखाई देते हैं और वो सपने हमें हमारे आने वाले जीवन में भी कुछ ना कुछ सूचना देते हैं। तो दोस्तों, ऐसे में सपनों का आना हमारे जीवन के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात होती है, क्योंकि दोस्तों सभी लोगों को सपने नहीं आते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जिनको सपने किसी भी तरह से नहीं दिखाई देते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे हैं कि जिन्हें हर रोज़ कुछ ना कुछ सपने आते हैं और कई सपने शुभ होते हैं तो कई सपने अशुभ होते हैं। लेकिन जो लोग अशुभ सपना देखते हैं उनको यह जान लेना चाहिए कि उनकी ज़िंदगी में जल्द ही कुछ अशुभ होने वाला होता है, तभी उन्हें अशुभ सपना दिखाई देता है। इसी प्रकार से आज हम आपको एक सपने के बारे में बताने वाले हैं, जो है सपने में घर में चोरी होना। दोस्तों, सपने में अगर आपके घर पे चोरी हो रही है तो आपको यह जान लेना चाहिए कि यह सपना किसी भी तरह से सकारात्मक सपना नहीं होता है। इस तरह का सपना एक अशुभ सपना होता है। अगर आपको भी सपने में घर में चोरी होते हुए सपना आता है तो आपको यह जान लेना चाहिए कि जल्द ही आपको धन हानि होने वाली है। इस तरह का सपना देखने वाले जातक को जल्द ही मान सम्मान में भी हानि होती है, घर में परेशानियां बढ़ती हैं और जल्द ही जीवन में कोई अशुभ समाचार मिलता है। तो इस प्रकार से अगर आपने भी अपने सपने में चोरी होते हुए देखा है, चाहे वह घर में ही क्यों ना हो, और आपने किसी भी तरह से चोरी होते हुए देखा है तो वह अच्छा सपना नहीं माना जाता है। इस प्रकार का सपना आपके लिए हानि, धन हानि होने की ओर संकेत करता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।